Hello friends, welcome to study news. आज हम बात करेंगे गैवी वैक्सीन अलायंस के बारे में। अभी हाल ही में global vaccine summit 2020 हुआ है, जो लंदन में हुआ था। जानेंगे इसके बारे में। So let's start. Gavi का full form the global alliance for vaccines and immunisations है। गैवी एक इंटरनेशनल अलायंस है जो मेनली बच्चों पर काम करता है। यह विश्व स्तर के वैक्सीन प्रोग्राम्स चलाता है और प्रतिरक्षा संबंधित दवाओं के लिए विश्व स्तर की संस्थाओं से धन इकट्ठा करने का काम भी करता है। गैवी की स्ट्रेटजी है कि गरीब देशों में टीकाकरण की पहुंच बढ़ाकर बच्चों के जीवन को बचाने और लोगों के स्वास्थ्य की रक्षा करने पर काम करती है। यह गरीब देशों को उन्नत प्रकार के टीके सस्ते दरों पर मुहैया कराने का काम करती है। गैबी स्थायी रूप से टीकाकरण और अन्य स्वास्थ्य सेवाओं को वितरित करने के लिए स्वास्थ्य प्रणाली की क्षमता को मजबूत करने का भी योगदान करती है। गैबी का निर्माण क्यों और कैसे हुआ, यह जानने के लिए 1990 के दशक के अंतर्राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रमों के बारे में जानना होगा। 1990 के दशक के अंत तक अंतर्राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रमों की प्रगति एकदम रुक गई थी। विशाल विकासशील देशों में लगभग 30 मिलियन बच्चों को घातक बीमारियों ने जकड़ लिया था और बहुत सारे बच्चों की डेथ हो गई थी। यह उस समय की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय फेलियर मानी गई थी। ऐसा नहीं था कि टीकों का विकास नहीं हो रहा था या शक्तिशाली टीकों का निर्माण नहीं हो रहा था। मार्केट में शक्तिशाली टीके उपलब्ध भी हो रहे थे, लेकिन वो इतने महंगे थे कि विकासशील देश उसे अफोर्ड नहीं कर सकते थे। उसके रेस्पॉन्स में Bill and Melinda Gates Foundation और संस्थापक सहयोगियों के एक समूह ने गरीब देशों में महंगी वैक्सीन्स को कम दरों पर मुहैया कराने का काम किया और दवा निर्माताओं कंपनियों को भी प्रोत्साहित किया कि वो दरों को कम करें। सन 2000 तक यह आइडिया सफल रहा और इसका नाम global alliance for vaccines and immunisations रख दिया गया, जिसे आज गैवी द वैक्सीन एलायंस कहते हैं। सन 2007 के बाद से गैवी नए हेल्थ सिस्टम स्ट्रेंथनिंग जैसे स्वास्थ्य प्रणालियों पर काम कर रहा है और उन्हें फंडिंग देता है। वे देश जो बुनियादी रूप से कमज़ोर हैं उनकी पहचान करते हैं और वहाँ पर स्वास्थ्य संबंधी उपकरणों की व्यवस्था करते हैं। गैवी के बहुत सारे पार्टनर्स हैं। इसमें यूनिसेफ है, Bill and Melinda Gates Foundation है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, द वर्ल्ड बैंक है, डोनर कंट्री गवर्नमेंट्स हैं, रिसर्च एजेंसीज हैं, प्राइवेट सेक्टर पार्टनर्स हैं और vaccine manufacturer, civil society organisations इसमें शामिल हैं। अगर भारत की बात की जाए तो वह डोनर कंट्री गवर्नमेंट है।
gavi भी डोनर्स के साथ काम करता है, जिसमें sovereign governments, private sector foundations और कॉरपोरेट पार्टनर्स हैं। बहुत सारे एनजीओज़ हैं, एडवोकेसी ग्रुप्स हैं और डेवलपिंग कंट्री गवर्नमेंट्स हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि gavi में कौन कितना डोनेट करता है और किसकी कितनी हिस्सेदारी है। सबसे बड़ा हिस्सा यूके का है जो तेईस प्रतिशत है। फिर उसके बाद Bill and Melinda Gates Foundation का है जो उन्नीस प्रतिशत है। इसके बाद यूएस का ग्यारह या लगभग बारह, नॉर्वे का दस, इटली के पाँच प्रतिशत इसमें हिस्सेदारी है। अगर बात की जाए भारत की तो भारत का इसमें ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स परसेंट हिस्सा है। gavi विश्व स्तर पर काफ़ी सफल रहा है। टीकाकरण में वृद्धि ने लगभग तेरह मिलियन मौतों को रोककर बचपन की मृत्यु दर को कम करने में मदद की है और घातक और दुर्बल संक्रामक रोगों की घटनाओं को कम किया है। gavi की मदद से बच्चे स्वस्थ रहते हैं तो परिवार भी स्वस्थ रहता है, समुदाय और देश भी आर्थिक रूप से समृद्ध बनता है। इस वजह से भी gavi को काफ़ी सफल माना जाता है। जलवायु परिवर्तन, शहरीकरण, मानव प्रवास, संघर्ष जैसी वैश्विक चुनौतियों के सामने gavi ने देशों को वैक्सीन कवरेज को व्यापक बनाने और उनके स्वास्थ्य प्रणालियों में सुधार करने में भी मदद की है। ग्लोबल वैक्सीन समिट की बात करें तो इसमें वैश्विक स्वास्थ्य सहयोग के एक नए युग की शुरुआत की है, क्योंकि विश्व के नेताओं ने कोविड नाइन्टीन महामारी की सूरत में न्याय संगत टीकाकरण कवरेज और वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा के लिए अत्यधिक प्रतिबद्धता दिखाई है। ये gavi की ऑफिशियल साइट है। यहाँ पर आप देखिए ऑलमोस्ट सारे वर्ल्ड के लीडर यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ पर लिखा है world leaders makes historic commitments to provide equal access to vaccines for all. इस सबमिट में मोदी जी ने कहा है कि भारत gavi के कार्यों की सराहना करता है और gavi के कार्यों को समझता है, इसीलिए भारत ने लगभग 120 देशों को दवाइयाँ मुहैया कराई हैं और उन्हें सस्ते दरों पर उपलब्ध भी कराया है। और इसी में नरेंद्र मोदी जी ने 15 मिलियन डॉलर्स gavi को देने की बात की है। gavi के लिए इससे जितनी भी फंडिंग आएगी वो वैक्सीन और कोविड नाइन्टीन जैसे महामारी से लड़ने के लिए वैक्सीन बनाने में खर्च करेगी। कोरोना वायरस को छोड़कर gavi इन वैक्सीन प्रोग्राम पर भी वर्क करता है, जिसमें polio vaccines, Japanese encephalitis vaccine, meningococcal vaccine और मीज़ल प्रोग्राम्स पर काम करता है। ये थी पूरी जानकारी gavi ke baare me. उम्मीद है कि आपको gavi ke baare me काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। Subscribe, comment and like this video.